Hello everyone, welcome to the channel Ministry of Shorthand. अभी तक हमने NEW ERA PITMAN SHORTHAND के तीन चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं। आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं chapter fourth. Okay, chapter fourth start करने से पहले मैं शॉर्ट हैंड का एक बेसिक रूल आपको बताना चाहती हूँ, क्योंकि इस चैप्टर से हमें वो रूल अप्लाई करना है। So let's start the video. देखिए, आपका शॉर्ट हैंड के अंदर मैंने आपको इनिशियली बताया था कि हमारे पास टोटल जो वॉवल्स हैं वो कितने हैं, वो हमारे पास है टोटल ट्वेल्व। और हम कितने कवर कर चुके हैं इसमें, हम कवर कर चुके हैं अभी तक चार। ओके, चार हम कवर कर चुके हैं और टोटल है बारह। ओके, हमने जो डिनोट किया था शॉर्ट हैंड में ये चार वॉवल्स को, वो डॉट्स एंड डैशेस से किया था। डॉट्स एंड डैशेस से किया था, जिसमें एक हमारे पास लाइट डॉट और एक डार्क डॉट और एक लाइट डैश और एक डार्क डैश हमने पढ़ा हुआ है डिफरेंट साउंड्स का। ओके, अब आगे हमें रिमेनिंग जो हमारे वॉवल्स हैं वो भी पढ़ने हैं, लेकिन उससे पहले हमें एक बेसिक रूल शॉर्ट हैंड का समझना होगा। देखिए, जब हम शॉर्ट हैंड की बात करते हैं तो हम जब शॉर्ट हैंड को लिखते हैं तो हम देखिए, आ, हम तीन जगह पर शॉर्ट हैंड को लिखते हैं, थ्री प्लेसेस पर हम लिखते हैं शॉर्ट हैंड को। वो कौन-कौन से होते हैं? वो होते हैं हमारे on the line, above the line and through the line. ये कॉन्सेप्ट अभी तक हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था, क्योंकि आप पहले कंफ्यूज हो जाते हैं अगर मैं आपको ये चीज बताती, इसलिए मैं आज इस चीज को क्लियर कर रही हूँ। हम शॉर्ट हैंड में जो हमारे कॉन्सोनेंट्स होते हैं उनको हम ऑन द लाइन लिखते हैं, अबव द लाइन लिखते हैं और थ्रू द लाइन लिखते हैं। इस बात का क्या मतलब है समझिए। देखिए, <clears throat> जब हमारे पास रजिस्टर में ऐसे लाइंस होती हैं, ठीक है, तो यूजुअली हम जब इंग्लिश लिखते हैं तो इंग्लिश हम यहाँ पर लाइन पर लिखते हैं और हिंदी हम यहाँ पे लिखते हैं। ओके, लेकिन जब हम शॉर्ट हैंड की बात करते हैं तो शॉर्ट हैंड को हम तीन जगह पर लिखते हैं, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है समझिए। ऑन द लाइन का मतलब है, ऑन का मतलब होता है पर और लाइन का मतलब लाइन। ओके, तो लाइन पर अगर हम कोई कॉन्सोनेंट लिख रहे हैं तो हमें अगर ऑन द लाइन लिखना है तो मतलब लाइन पर लिखना है, लाइन से टच करना है। ओके, अबव का मतलब होता है ऊपर, अबव द लाइन अगर हमें लिखना है तो लाइन से ऊपर लिखना है। ओके, लाइन को टच नहीं करना है। और थ्रू द लाइन का मतलब होता है लाइन को काटते हुए, ठीक है। तो अगर थ्रू द लाइन लिखना है तो लाइन को हमें काटते हुए लिखना होगा। ओके, अब ये हम कब लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, उस चीज को समझते हैं। देखिए, हमारे कॉन्सोनेंट्स को हम ये तीन जगह पर लिखते हैं और ये जो डिसाइड करते हैं ये हमारे वॉवल्स डिसाइड करते हैं कि कॉन्सोनेंट की प्लेसिंग कहाँ पर होगी। अभी तक हमने जो चार हमारे वॉवल्स पढ़े हैं वो सारे के सारे हमने जो वॉवल्स पढ़े हैं वो हमने ऑन द लाइन लिखे हैं, ठीक है। ऑन द लाइन वो सारे हमने कॉन्सोनेंट्स लिखे हैं जो हमने वो चार साउंड से अपने वर्ड्स बनाए हैं, वो हमने सारे के सारे वर्ड्स ऑन द लाइन लिखे हैं, ठीक है। तो हम ये चार इसमें हम साउंड्स पढ़ेंगे, चार हम इसमें पढ़ेंगे अबव द लाइन में और चार थ्रू द लाइन में पढ़ेंगे, ठीक है। ये ऑन द लाइन की चार साउंड्स हमारी कवर हो गई हैं। अगर हम ऑन द लाइन कॉन्सोनेंट बनाते हैं तो हमारा जो वॉवल आता है वो हमारा सेकेंड प्लेस पर आता है वॉवल, ठीक है। अगर हम अबव द लाइन लिखते हैं तो हमारा वॉवल जो आता है वो फर्स्ट प्लेस पर आता है, ये मैं अभी आपको क्लियर भी करूंगी। और अगर थ्रू द लाइन हम बनाते हैं तो हमारा जो वॉवल आता है वो थर्ड प्लेस पर आता है, ठीक है। अब ये थर्ड प्लेस, फर्स्ट प्लेस और सेकंड प्लेस क्या है ये भी समझिए। देखिए, अगर जैसे मैंने आपको बताया सेकंड प्लेस, सेकंड प्लेस का मतलब है जब आप कॉन्सोनेंट लिख रहे हैं, ठीक है, जब आप कॉन्सोनेंट लिख रहे हैं तो उसके बीच में इधर या इधर आपको वॉवल लगाना है। अगर आपको पहले साउंड आएगी तो आप इस तरफ लगाएंगे और अगर बाद में आएगी तो आप इस तरफ लगाएंगे, लेकिन ये बीच वाला जो हिस्सा है that is the second place, okay. And second place अगर वॉवल के साउंड्स होंगे, जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं चार साउंड्स, तो हमेशा जो कॉन्सोनेंट लिखा जाएगा वो ऑन द लाइन लिखा जाएगा, ओके। हमेशा अगर सेकेंड प्लेस का साउंड होगा तो कॉन्सोनेंट ऑन द लाइन लिखा जाएगा। अगर फर्स्ट प्लेस के साउंड्स हैं, जो कि आज हम पढ़ने वाले हैं, फर्स्ट प्लेस के जो चार साउंड्स होंगे, अगर वो साउंड्स हैं तो वो आपको अगर मिलते हैं वो साउंड्स, तो वहां पर आपका कॉन्सोनेंट कहाँ बने, आपके वो वॉवल्स कहाँ बनेंगे, वो आपकी फर्स्ट प्लेस ही वाला पार्ट होता है, ठीक है, सबसे ऊपर वाला, दिस इज फर्स्ट प्लेस। तो अगर फर्स्ट प्लेस के आपके साउंड्स हैं तो हमेशा जो आपका कॉन्सोनेंट बनेगा या वर्ड बनेगा वो आपका अबव द लाइन लिखा जाएगा। आज जब हम पढ़ेंगे तो ये चीजें आपको क्लियर होंगी, ठीक है। और अगर थर्ड प्लेस का आपका साउंड है, अगर थर्ड प्लेस का साउंड है चार, जो हम पढ़ेंगे अपनी नियर क्लासेस में, तो वहां पर अगर थर्ड प्लेस का मतलब है ये सबसे नीचे वाला हिस्सा, ठीक है, तो पहले साउंड आएगी तो या तो यहाँ लिखेंगे और बाद में आएगी तो इस तरफ लिखेंगे, ठीक है। थर्ड प्लेस सबसे नीचे वाला हिस्सा होता है। अगर थर्ड प्लेस के चार साउंड्स हैं तो हमारा जो वर्ड बनेगा वो थ्रू द लाइन बनेगा, ठीक है। होप ये चीज आपको क्लियर हो गई हो। सेकेंड प्लेस तो ऑन द लाइन लिखना है, अगर सेकेंड प्लेस के चार साउंड्स आएंगे। फर्स्ट प्लेस के चार साउंड्स आएंगे तो above the line, and third place के चार साउंड्स आएंगे तो थ्रू द लाइन, ओके। आगे समझते हैं इस चीज को। देखें, अभी हमारे हम पढ़ने वाले हैं फर्स्ट प्लेस के वॉवल्स, फर्स्ट प्लेस वॉवल्स, ये जो कि आपका फोर्थ चैप्टर है। फर्स्ट प्लेस के वॉवल्स जो है हमारे चार, इसमें पहला जो हमारा साउंड है जिसको हम रिप्रेजेंट करेंगे डार्क डॉट से फर्स्ट प्लेस पर, ओके। तो पहला जो हमारा साउंड है वो है साउंड आ का, ओके, जैसे कि पा, मा, तो अगर आपको आ का प्योर साउंड आ रहा है तो वहां पर आपको कहाँ लिखना है अपना कॉन्सोनेंट? कॉन्सोनेंट आपका बनेगा अबव द लाइन, लाइन को टच नहीं करना है आपको। और देखिए पी के बाद हमें आ का साउंड आ रहा है, तो पी के बाद हमने यहाँ पर फर्स्ट प्लेस, प्लेस पर हमने अपना वॉवल लगा दिया है, ठीक है। डार्क डॉट से हमें रिप्रेजेंट करना है आ की साउंड को। नेक्स्ट देखते हैं, जैसे अगर हमें लिखना है पाम, तो पाम कैसे लिखेंगे? पी बनाया हमने और पी के बाद हमने एम बना दिया। जहां पर हमारा पहला कॉन्सोनेंट खत्म होता है वहां से हम दूसरा स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो पाम अगर लिखना है, पहले पी, पी के बाद हमें आ का साउंड आ रहा है, हमारे, हम पहले पूरा कॉन्सोनेंट पूरा वर्ड बनाते हैं। तो पी और एम हमने बना लिया, हमें दो साउंड आ रहे हैं यहाँ पर, पी और एम के। एल का हमें साउंड नहीं आ रहा तो we will not write that. और पी के बाद हमें एक आ, आ का वॉवल साउंड आ रहा है तो यहाँ पर हमने डार्क डॉट लगा दिया, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा साउंड है, एक वर्ड और देख लेते हैं इसका। नेक्स्ट वर्ड है हमारा काम, आपकी बुक में लिखा हुआ है। तो के है पहले और फिर एम है, ठीक है। तो पहले हमने के बना लिया क्योंकि अबव द लाइन लिखना है हमें, और उसके बाद हमने एम लिख लिया, ठीक है। के के बाद हमें आ का साउंड आ रहा है तो के के बाद यहाँ फर्स्ट प्लेस पर हमने आ का अपना वॉवल लगा दिया। Okay, this is काम। ओके, नेक्स्ट जो हमारा साउंड है, ये साउंड भी हमारा ए का साउंड है, ठीक है। ए का साउंड है जिसको हम लाइट डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। ऑलरेडी हम पहले जो साउंड्स पढ़ चुके हैं वो भी हमारा डार्क डॉट और लाइट डॉट जो है वो भी हमारा एक ही साउंड था, लेकिन तीनों साउंड्स में डिफरेंस है। आपको समझ आएगा जब हम पढ़ेंगे। देखिए आप समझिए, वर्ड है एक हमारा पैथ, ठीक है। तो जब ए का साउंड आएगा, जब हम हिंदी में लिखने पर ऊपर दो मात्राएं लगाते हैं तो ये ए का जो साउंड आएगा ये हमारा लाइट डॉट से रिप्रेजेंट किया जाएगा अबव द लाइन, ठीक है। तो जैसे पैथ अगर हमें लिखना है तो पैथ हम कैसे लिखेंगे, देखिए पी बनाया और पी हमारा जहां खत्म हुआ वहां से हमने था लगा दिया, ठीक है। तो दिस इज पैथ। पी के बाद हमें ए का साउंड आ रहा है तो पी के बाद हमने यहाँ पर ए लगा दिया। अब देखिए पहले वाली साउंड्स को भी एक बार समझ लेते हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। देखिए एक वर्ड है हमारे पास डेट, ओके, एक वर्ड है हमारे पास डेट और एक वर्ड है हमारे पास दैट। ओके, आप जब प्रोनाउंस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि तीनों ही साउंड्स बिल्कुल अलग हैं। ये हमारा सेकंड प्लेस का डार्क डॉट है, ओके, ये हमारा सेकंड प्लेस का लाइट डॉट है और ये जो है हमारा, ये हमारा फर्स्ट प्लेस का लाइट डॉट है। ओके, तो तीनों साउंड्स अलग हैं, आप एक बार प्रोनाउंस करके देख सकते हैं, डेट, डेट और दैट। ओके, डेट, डेट और दैट। यहाँ पर अगर आपको कंफ्यूजन भी होती है तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं।
देखें, ये तो आपको बिल्कुल क्लियर साउंड होगा, प्योर साउंड है ये। और ये वाला जो साउंड है, अगर स्पेलिंग में ई आती है और वो ए का साउंड देते हैं तो आपका ये लाइट डॉट होगा सेकेंड प्लेस पर, ठीक है। अगर स्पेलिंग में ई है और वो ई का साउंड नहीं देता है, ए का साउंड देता है, तो सेकेंड प्लेस का लाइट डॉट होगा। नेक्स्ट जो है वो आपका है दैट। दैट देखिए, अगर आपको हिंदी में लिखने पर किसी वर्ड में ऊपर दो मात्राएं लगानी हो तो आपको क्या है वो आपका लाइट डॉट बनेगा फर्स्ट प्लेस पर, ठीक है। First place light dot. Okay, hope clear हो गया हो। अगर आपको क्लियर नहीं होता है तो आप इस तरीके के कुछ और वर्ड्स का साउंड देख सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारा वर्ड है। देखिए, आप खुद से वर्ड्स का प्रैक्टिस करिए क्योंकि काफी सारे वर्ड्स हैं, सारे वर्ड्स को हम कवर नहीं कर सकते। I will try कि कुछ कुछ जो आपको कंफ्यूजन लग सकती है जिन वर्ड्स में, वो वर्ड्स हम कवर कर ले, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है आपका जैसे बैंक। देखिए बैंक आपका कैसे बनेगा, पहले आपने बी बनाया, फिर आपने एन बनाया और एन के बाद आपका के का साउंड है। बी, एन और के, ये तीनों वॉवल्स के हमें साउंड आ रहे हैं तो हमने ये तीनों वॉवल्स लगा दिया। बी के बाद हमें ए लिखना है, ठीक है, ए का साउंड है तो हमने यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पर लगा दिया है लाइट डॉट, ठीक है। नेक्स्ट हमारा वर्ड एक और देखते हैं, एक वर्ड है डैमेज। देखिए यहाँ पर हमारे पास दो ए के साउंड्स आ रहे हैं। अगर हमें डैमेज लिखना है तो देखिए कैसे लिखेंगे, डी लिखा, एम लिखा और एम के बाद हमें जे, हमने जे लिख दिया, ठीक है। तो डी के बाद हमारा जो पहला साउंड आ रहा है वो आपका आ रहा है light dot first place, okay. And second जो साउंड आ रहा है वो हमारा डार्क डॉट आ रहा है सेकेंड प्लेस, ठीक है, डैमेज, ओके। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है शैडो। अगर हमें लिखना है शैडो तो देखिए कैसे लिखेंगे। आपको, आपने पहले शाह बनाया, ठीक है, शाह, और उसके बाद आपने डी बना दिया, ठीक है। शाह के बाद आपको ए का साउंड आ रहा है तो यहाँ पर आपने लाइट डॉट लगा दिया, और डी के बाद आपको ओ का साउंड आ रहा है तो यहाँ पे आपने डार्क डैश लगा दिया, ठीक है। होपफुली आपको चीजें क्लियर हो रही होंगी। एक वर्ड और देखते हैं, कैश। कैश बनाइए आप खुद से। <clears throat> देखिए के बनाया आपने, के बनाया आपने और के के बाद आपको शाह का साउंड आ रहा है तो आपने यहाँ पे शाह बना दिया, ठीक है। के के बाद आपको ए का साउंड आया तो आपने लाइट डॉट यहाँ पर लगा दिया, ओके। एक वर्ड और देखते हैं, मैनेज। मैनेज अगर हमें लिखना है तो कैसे लिखेंगे, एम बनाया, एन बनाया और फिर आपने जे बना दिया, ठीक है। तो एम के बाद आपको यहाँ पर लाइट डॉट की साउंड आ रही है तो यहाँ पर लाइट डॉट लगा दिया। एन के बाद यहाँ पे लाइट डॉट की साउंड आ रही है तो यहाँ पे आपने सॉरी आपको डार्क डॉट की साउंड आ रही है सेकंड प्लेस की, तो यहाँ पर आपने डार्क डॉट लगा दिया है। नेक्स्ट आपका जो है साउंड वो है आपका ओ का साउंड, ठीक है, जैसे कि आपका सौ, पौ। तो जो औ का साउंड आता है उसको हम सेकेंड प्लेस पर डार्क डैश से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। सॉरी, फर्स्ट प्लेस पर हम डार्क डैश से रिप्रेजेंट करेंगे औ के साउंड को। जैसे कि आप देखिए सौ हो गया, तो सौ हमें लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, हमने एस बनाया, ठीक है, लाइन से ऊपर बनाना है क्योंकि हम अभी above the line first place पढ़ रहे हैं, ओके। तो सौ बना, एस बनाया और एस के बाद हमें अगर औ का साउंड आ रहा है तो यहाँ पर हमने डार्क डैश लगा दिया, ठीक है। पौ लिखना है तो कैसे लिखेंगे, पी बनाया आपने और पी के बाद आपको <clears throat> औ का साउंड आ रहा है तो पी के बाद यहाँ पर आपने औ लगा दिया, ओके। नेक्स्ट एक वर्ड देखते हैं, जैसे आपको लिखना है अगर बॉट तो आप कैसे लिखेंगे, आपने बनाया बी और बी के बाद आपको आ रहा है टी का साउंड तो यहाँ पर आपने टी बना दिया और बी के बाद आपको औ का साउंड आ रहा है तो यहाँ पे आपने डार्क डैश लगा दिया, ठीक है। इस तरीके से आप सारे वर्ड्स कवर करिए। एक वर्ड देखते हैं लॉ, ओके, लास्ट वर्ड है आपका लॉ। एल बनाया आपने, ठीक है, क्योंकि एल जो है वो आपका अपवर्ड बनता है तो एल का फर्स्ट प्लेस ये होगा, सेकेंड प्लेस ये होगा और थर्ड प्लेस ये होगा, ठीक है। तो हमें फर्स्ट प्लेस पर लिखना है क्योंकि एल के बाद ओ का साउंड आ रहा है, ठीक है। तो एल बनाया आपने और एल के बाद आपको ओ का साउंड आ रहा है तो यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पर आपने लगा दिया है dark dash, okay. Hopefully clear हो गया होगा। आगे वर्ड्स की आप खुद प्रैक्टिस करिए, एक एक वर्ड की कम से कम तीन से चार लाइनें तो प्रैक्टिस आपको करनी ही है, आप उससे ज्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे नेक्स्ट चलते हैं, लाइट डैश का जो साउंड है वो है आपका शॉर्ट ओ का, शॉर्ट ओ का। देखिए शॉर्ट ओ का साउंड जो है, जैसे कि आपने ऑलरेडी पढ़ा था सेकंड प्लेस पर, वहां पे हमने लॉन्ग ओ का साउंड पढ़ा था, जैसे कि जो, ओके। आप डिफरेंस देखिए साउंड में, एक साउंड है जो और एक साउंड है जॉब, ठीक है, जो जॉब, एक साउंड है टो और एक साउंड है टॉप। तो जो स्ट्रेच होगा वो सेकंड प्लेस का है, ठीक है, सेकंड प्लेस का डार्क डैश, ओके। और जो आपका जल्दी बोला जा रहा है वो आपका फर्स्ट प्लेस का लाइट डैश है, ठीक है, वो आपका फर्स्ट प्लेस का लाइट डैश है, ठीक है। तो जैसे देख लेते हैं हमारा पहला वर्ड जॉब। अगर हमें जॉब लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे, हमने पहले जे बनाया और जे के बाद हमने बी बना दिया। जे के बाद हमें लाइट डैश का साउंड आ रहा है, फर्स्ट प्लेस का साउंड है ये ओ, तो यहाँ पर हमने लाइट डैश का लगा दिया है अपना सिंबल, ओके। नेक्स्ट देखते हैं एक वर्ड आपका टॉप। अगर हमें टॉप लिखना है कैसे लिखेंगे, टी बनाया आपने, टी के बाद आपने पी बना लिया, टी के बाद आपको ओ का साउंड आ रहा है तो टी के बाद यहाँ पे आपने लाइट डैश लगा दिया, ओके। एक वर्ड और देखते हैं जैसे कि आपका नॉक, ठीक है, तो पहले एन का साउंड आ रहा है और फिर के का साउंड आ रहा है, ठीक है। हमें हमेशा ध्यान रखना है कि हमें स्पेलिंग से कोई मतलब नहीं है शॉर्ट हैंड में, we have to only focus on the sounds, okay. N और फिर के, तो एन बनाया आपने पहले और एन के बाद आपने के बना दिया, ठीक है। एन के बाद आपको <clears throat> ओ का साउंड आ रहा है तो एन के बाद आपने यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पर लाइट डैश लगा दिया, ओके। एक वर्ड और देखते हैं, वॉच। तो पहले आपने वा बनाया और उसके बाद चे बना दिया, ठीक है। वे, वा के बाद आपको ओ का साउंड आ रहा है तो वा के बाद यहाँ पर आपने ओ लगा दिया, ठीक है। थोड़ी बहुत हो सकता है आपको साउंड में कंफ्यूजन भी हो, हो क्योंकि हमने जो अभी तक साउंड्स पढ़े हैं उसमें थोड़ा बहुत आपको लग सकता है कि नहीं नहीं ये ऐसे प्रोनाउंस नहीं करता है, तो वहाँ पर आप यूट्यूब पर जाकर के किसी भी वर्ड का करेक्ट प्रोनाउंसिएशन चेक कर सकते हैं, सो दैट आपकी कंफ्यूजन बिल्कुल दूर हो जाए और आपको पता चल जाए कि इस वर्ड का जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो क्या होगा और फिर उसके हिसाब से उसको कैसे बनाया जाएगा, ठीक है। अब इस वर्ड, इस चैप्टर की हम शॉर्ट फॉर्म्स को कवर करते हैं। देखिए इस चैप्टर के अंदर हमारा पहला जो शॉर्ट फॉर्म का वर्ड है वो है फोर। देखिए फोर कैसे बनेगा आपका, फोर आपका इस तरीके से बनेगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो है वो हमारा ए और एन, ठीक है, या तो आपका ए होगा किसी सेंटेंस के अंदर या फिर एन होगा, तो ए और एन आपका अबव द लाइन बनेगा, एक डॉट से रिप्रेजेंट करा जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा ऑफ। ऑफ कैसे बनेगा, देखिए इस तरीके से above the line, okay. Next word है हमारा ऑन। ऑन आपका सारे के सारे इसमें, क्योंकि हम अबव द लाइन पढ़ रहे हैं तो आपके सारे के सारे वर्ड्स जो हैं वो अबव द लाइन ही बनेंगे शॉर्ट फॉर्म्स में भी, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा had. Had above the line बनेगा आपका। इसके बाद फ्रेजेस देखते हैं। फ्रेजेस के अंदर हमारे पास दो वर्ड्स हैं इसमें, एक वर्ड है ऑन द। अभी देखें यहाँ पर आपने ऑन जो बनाया है वो स्ट्रेट बनाया है, ठीक है। और जब हम एज अ फ्रेज ऑन बनाते हैं तो हम उसको थोड़ा सा टिल्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा स्लैंटन कर लेते हैं, तिरछा, और उसके बाद फिर हम ऑन द को इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बट द, सेम आपका रहेगा बट द के अंदर भी वैसे स्ट्रेट बनाते हैं, और अगर एज अ फ्रेज बनाते हैं तो बट द को थोड़ा सा इस तरीके से बना लेते हैं, okay. So that's it for today. अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। That's it for today, today's video, okay, and, uh, thank you so much.